हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube channel the knowledge care पे। और दोस्तों, आज का जो सेगमेंट है इसके बारे में मैं बता दूं कि ये जो सेगमेंट है ये मॉडर्न वर्ल्ड हिस्ट्री पर है। हमारा हिस्ट्री का सेगमेंट चल रहा है जिसमें मैं इंडियन हिस्ट्री और इंडियन हिस्ट्री में एंशिएंट हिस्ट्री अभी स्टार्ट किया हूँ, और एक तरफ मैं वर्ल्ड हिस्ट्री, उसमें मॉडर्न वर्ल्ड हिस्ट्री लेकर आया हूँ। ठीक है, तो एक दूसरे के ठीक अपोजिट चलेगा। उधर इंडियन एंशिएंट हिस्ट्री चल रहा है, जैसे वो समाप्त होगा वैसे हम लोग मिडाइवल पे आएंगे, और इधर हम तत्काल में स्टार्ट कर रहे हैं मॉडर्न वर्ल्ड हिस्ट्री। ये बेनिफिशियल उनके लिए है जो लोग नाइन्थ क्लास में पढ़ते हैं। और दूसरी चीज़ कि इससे कंपटीशन में एग्ज़ाम प्रश्न आते हैं, लेकिन थोड़े बहुत प्रश्न आते हैं, और जो लोग मेंस लिखते हैं उनके लिए काफ़ी मददगार साबित होता है। उनको तो वर्ल्ड हिस्ट्री भी पढ़ना होता है। जो लोग पीसीएस वगैरह की तैयारी करते हैं उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और जो बच्चे नाइन्थ क्लास में हैं उनको तो जो उनका जो सिलेबस है उसमें वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ना ही पढ़ना है। तो चलिए आज हम बात करेंगे पुनर्जागरण की। तो जी हाँ, पुनर्जागरण जो है, पुनर्जागरण का शाब्दिक अर्थ है फिर से जागना। अगर आप इस सेंटेंस को तोड़ेंगे तो पुनर्जागरण का मतलब क्या होता है? फिर से जागना, पुनर्जागरण, एक बार फिर से क्या होना? जागना। रेनेसां का अर्थ होता है पुनर्जन्म। ठीक है, रेनेसां का शाब्दिक अर्थ क्या है? पुनर्जन्म। और उसी बात से निकलकर सामने आया है पुनर्जागरण शब्द, निकलकर सामने आया फिर से जागना। आखिरकार ये पुनर्जागरण है क्या, क्यों हुआ, इसका इसकी वजह क्या थी, इसका इफेक्ट क्या पड़ा विश्व के इतिहास पर, चलिए इसके बारे में डिटेल से जानेंगे। तो सबसे पहले पुनर्जागरण की शुरुआत इटली के फ्लोरेंस नामक नगर से हुई थी। कहाँ से हुई थी बच्चों? इटली के फ्लोरेंस नामक नगर से। ठीक है, अगर साधारण शब्दों में कहा जाए तो इस शब्द का प्रयोग यूनान और रोम की प्राचीन सभ्यता के ज्ञान विज्ञान के प्रति पुनः रुचि पैदा करने के लिए होती है। ठीक है, इस शब्द का प्रयोग इसलिए किया गया था कि यूनान और रोम की जो प्राचीन सभ्यता थी, ठीक है, उसके ज्ञान विज्ञान के प्रति फिर से रुचि जाहिर करने के लिए, रुचि को जगाने के लिए इस शब्द का प्रयोग किया गया था और पुनर्जागरण शब्द का प्रयोग हुआ था। ठीक है, अब हम बात करेंगे पुनर्जागरण का मतलब क्या था? तो पुनर्जागरण सिर्फ इस यहाँ तक सीमित नहीं था कि इससे हमारे जो प्राचीन ज्ञान है, प्राचीन यूनान है और रोम की जो उपलब्धियाँ हैं उसकी जानकारी तक ही सीमित नहीं था, लेकिन हालांकि इसका संबंध जो था वो कला, साहित्य, धर्म, दर्शन, विज्ञान और राजनीति के क्षेत्र में हुए बदलाव से था। कहने का मतलब इसका मकसद सिर्फ इतना नहीं था कि जो प्राचीन और यूनान, प्राचीन यूनान और रोम की जो उपलब्धियां थी, उसकी सभ्यता की जो उपलब्धियां थी, सिर्फ उसके बारे में जानने से नहीं था, बल्कि इसका संबंध जो था वो कला के क्षेत्र में हुए बदलाव, साहित्य के क्षेत्र में हुए क्रांतिकारी बदलाव, धर्म, दर्शन, विज्ञान और राजनीति के क्षेत्र में जो जो कारगर सिद्ध हुए, जो जो परिवर्तन, काफ़ी महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए, उसके बदलाव का अध्ययन था पुनर्जागरण। ठीक है, पुनर्जागरण की शुरुआत इटली के फ्लोरेंस नामक शहर से हुई थी। इसका प्रमुख कारण यह था कि यूरोप और पूर्व के देशों के बीच हुए व्यापार के पुनरुत्थान के लिए इटली के शहरों को सर्वाधिक संपन्न बना दिया था। मतलब इटली के जो पांच प्रमुख शहर थे वो व्यापारिक सेंटर बन गए थे। यही वजह था कि पुनर्जागरण जो है वो इटली से स्टार्ट हुई। आइए जानते हैं वे पांच कौन-कौन से शहर थे। उन पांच शहरों में आपका मिलान शहर सोलहवीं शताब्दी के अधिकांश भाग पर इसके पांच प्रमुख राज्यों का नियंत्रण था और वे पांच राज्य थे मिलान, वेनिस, फ्लोरेंस, नेपल्स और चर्च। इन पांच शहरों का बहुत ज़्यादा प्रतिनिधित्व था इटली के व्यवसाय के क्षेत्र में, व्यापार के क्षेत्र में इसकी पकड़ ज़्यादा थी और ये काफ़ी संपन्न राज्य थे। यही वजह था कि इटली से पुनर्जागरण की शुरुआत हुई। दूसरी बात, दरअसल इटली के शहरों का विकास जो है वो मुक्त वातावरण में हुआ था। किसी तरह की कोई सामंतवादी व्यवस्था नहीं थी, किसी प्रकार का कोई ज़बरदस्ती नहीं था। मुक्त वातावरण में यहाँ पर शहरों का विकास हुआ था। वो इसी भी, इसी वातावरण ने लोगों के अंदर यह साहस भर दिया कि लोगों ने क्या किया कि साहस और चिंतन दे दिया कि अब वो क्या कर सकते हैं, आज़ादी से जो चाहे वो कर सकते हैं। इटली के इन राज्यों के शासक कौन-कौन राज्य? मिलान, वेनिस, फ्लोरेंस, नेपल्स और चर्च। ध्यान देंगे, मिलान, वेनिस, फ्लोरेंस, नेपल्स और चर्च, ये पांच शहर इटली के थे जिनका प्रतिनिधित्व काफ़ी बढ़ चढ़ कर था। तो इनके जो शासक थे वो ज्ञान, विज्ञान और कला के संरक्षक थे। इन्होंने ज्ञान, विज्ञान, कला और आ, कला का संरक्षण किया था। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं।
यूरोप के बौद्धिक और सांस्कृतिक जीवन पर सदियों से कैथोलिक चर्च का आधिपत्य था। यूरोप जानते हैं कि यूरोप के वासी कैथोलिस्ट थे, तो इस पर जो उनके जो लोग, वहाँ के जो लोग थे उन पर बौद्धिक और सांस्कृतिक जीवन पर हमेशा से कैथोलिक चर्च का आधिपत्य था। मतलब जो चर्च का जो प्रावधान था, चर्च के जो विचार थे, उनसे वे बंधे हुए थे, जिसे पुनर्जागरण ने कमज़ोर कर दिया। जैसे ही पुनर्जागरण की भावना लौटी, लोगों में ज्ञान, विज्ञान, कला, साहित्य, इन सब के प्रति गहरी रुचि जगी और लोगों ने इसके बारे में जानना शुरू किया, इसकी, इसके महत्व को जानना शुरू किया। तो लोग जो है अलौकिक जो दैवीय शक्ति है, जो परलौकिक शक्ति हैं, जो उनके दिमाग में बैठाया गया था चर्च के माध्यम से, उनसे लोग उभरे। तो पुनर्जागरण ने इन सारी विचारधाराओं को, यानी कैथोलिक चर्च का जो आ, क्या कहते हैं मोनोपोली था, उसको कम किया, उसको काफ़ी कमज़ोर किया। इस कड़ी में दांते को पुनर्जागरण का अग्रदूत माना जाता है। ये मुख्य पॉइंट है। आप इसको, मैं चाहूँगा कि आप इसका नोट्स बना लें तो ये आपके लिए बेटर होगा। और जो बच्चे नाइन्थ में पढ़ रहे हैं उनको तो नोट्स बनाना ही बनाना है, और जो लोग पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं और उनको मेंस लिखना है तो उनके लिए भी काफ़ी मददगार है। और जो लोग वन डे एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं वे इसमें से मुख्य पॉइंट जैसे कि दांते को पुनर्जागरण का अग्रदूत कहा जाता है, इन सब मेन पॉइंट को आप नोट कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, ये आपकी इच्छा पर डिपेंड करता है। दांते का जन्म इटली के फ्लोरेंस नगर में ही हुआ था और पुनर्जागरण की शुरुआत भी इटली के फ्लोरेंस नगर से ही हुई थी। दांते ने क्या किया, प्राचीन लैटिन भाषा के बदले इटली के आम लोगों की भाषा टस्कन में डिवाइन कॉमेडी नामक काव्य की रचना कर तहलका मचा दिया। इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी डिवाइन कॉमेडी। अब जो लोग वन डे एग्जाम देंगे वो कहेंगे मेरे लिए कारगर नहीं है, तो कैसे कारगर नहीं है? आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि डिवाइन कॉमेडी किसकी रचना है, तो आप क्या जवाब देते हैं? तो आपका आंसर होता है, आप जानते हैं, आप अगर नहीं जानेंगे तो आप गलत आंसर करेंगे। तो आपका आंसर होता है दांते, यानी डिवाइन कॉमेडी नामक रचना दांते ने की थी, तो ये वर्ल्ड हिस्ट्री से निकल कर आया। तो दांते ने प्राचीन लैटिन भाषा की जगह, यानी कि जो प्राचीन लैटिन भाषा थी उसके बदले इटली के आम लोगों की भाषा टस्कन में डिवाइन कॉमेडी लिखा। उसने प्राचीन लैटिन भाषा को छोड़ दिया और जो आम जन की भाषा थी, मैंने इससे पहले भी बात किया था आपसे कि बौद्ध धर्म में भी बात किया था कि महात्मा बुद्ध ने पाली को इसलिए अपनाया क्योंकि वो जनसाधारण की भाषा थी और भाषा एक बहुत ही सशक्त माध्यम है लोगों से कनेक्टिविटी का।
अगर हमारी आपसे कनेक्टिविटी हो रही है, आप हमारी बात को समझ रहे हैं, तो इसमें कहीं ना कहीं तो इसमें कहीं ना कहीं जो योगदान है वो भाषा का ही है। तो दांते ने जो डिवाइन कॉमेडी लिखी उसका काफ़ी गहरा इफेक्ट पड़ा लोगों के बीच। और डिवाइन कॉमेडी, डिवाइन का मतलब होता है दैवीय, और देवों की जो देवों की जो विचारधाराएं कैथोलिक चर्च के माध्यम से दर्शाई गई थी उसको उन्होंने हास्यास्पद बताया, जिससे लोगों में क्या हुआ, तहलका मच गया और लोगों का बौद्धिक और सांस्कृतिक जीवन ही बदल गया। लोगों की सोच अब चर्च से ऊपर आ गई थी। ठीक है, इस काव्य रचना में उसने स्वर्ग और नर्क की एक काल्पनिक यात्रा का रोचक वर्णन किया। उन्होंने जो डिवाइन कॉमेडी लिखी उसमें स्वर्ग और नर्क की एक काल्पनिक यात्रा का मतलब रोचक विवरण कर दिया कि स्वर्ग जाने के लिए क्या करना होगा, नर्क जाने के लिए क्या करना होगा। तो लोगों में एक जागृति पैदा हुई। ठीक है, लोगों को लगा ये विचार हम पर थोपे जा रहे हैं, हमको डराया जा रहा है, जिससे उभर कर लोगों ने पुनर्जागरण करने की ठानी। दाते की विचारधारा को इटली निवासी पेट्रोक ने बढ़ावा दिया, उसमें आग में घी डालने का काम किया। पेट्रोक ने गति देकर पुनर्जागरण के आंदोलन को आगे बढ़ाया। इसे ही मानवदा मानववाद दर्शन का प्रतिपादक माना जाता है। मानववाद दर्शन का प्रतिपादक किसे माना जाता है? तो पेट्रोक को माना जाता है। इसको माना जाता है पेट्रोक को मानववाद दर्शन का प्रतिपादक माना जाता है। ठीक है, जबकि पुनर्जागरण, इटली के पुनर्जागरण का अग्रदूत दांते को माना जाता है, जिनकी प्रमुख कृति क्या है? डिवाइन कॉमेडी। ठीक है, पेट्रोक और उनके सहयोगी ने चर्च एवं पादरियों के कट्टरता पर जमकर प्रहार किया, कसकर लतार लगाया। चर्च और पादरियों की जो विचारधाराएं थी, जो कट्टर मानसिकताएं थी, उन पर उन लोगों ने ज़्यादा कर, कड़ा प्रहार किया और उनके विचारों को बदलने के लिए मजबूर कर दिया, विवश कर दिया। इस कड़ी में इटालिक गद्य का जनक माने जाने वाले कहानीकार जियोवानी बोकेशियो तथा प्रसिद्ध विचारक चिंतक इटली के फ्लोरेंस नगर के ही महान विभूति मैकियावेली साहब भी जुड़े गए। सबसे पहले तो दांते ने इसकी शुरुआत कर दी डिवाइन कॉमेडी से, फिर उसमें कौन जुड़ गए? पेट्रॉक। पेट्रॉक जुड़ गया। उसके बाद इसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए इटालिक गद्य का जनक माने जाने वाले कहानीकार जियोवानी बोकेशियो और प्रसिद्ध विचारक चिंतक इटली के फ्लोरेंस नगर के ही महान विभूति मैकियावेली। अब आपके लिए मैकियावेली जानना जरूरी है। मैकियावेली ने कौन सी पुस्तक लिखी? The Prince. तो मैकियावेली भी इस आंदोलन से जुड़ गए, पुनर्जागरण आंदोलन से जुड़ गए। अब हुआ क्या, मैकियावेली को आधुनिक विश्व का पहला राजनीतिक चिंतक माना जाता है। मैकियावेली को क्या माना जाता है? आधुनिक विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतक। इनकी प्रसिद्ध पुस्तक द प्रिंस राज्य का सर्वथा नया चित्र प्रस्तुत करती है। इनकी जो किताब थी द प्रिंस, वो जो स्टेट की परिभाषा है उसको बदल डाला, उन्होंने एक नई परिभाषा गढ़ दी। ठीक है, तो ये काम किया मैकियावेली ने। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं मानवतावाद। सबसे पहली कड़ी थी मानवतावाद, ह्यूमनिज्म। क्या था ह्यूमनिज्म? तो यह पुनर्जागरण की मुख्य विशेषता थी। पहली बात कि ह्यूमनिज्म पुनर्जागरण की मुख्य विशेषता थी और इसे पुनर्जागरण का इसे पुनर्जागरण का केंद्र बिंदु माना जाता था। क्या माना जाता था? केंद्र बिंदु। हर चूंकि इसने दैवीय और पारलौकिक के स्थान पर मानवीय और प्राकृतिक सत्ता को महत्व प्रदान किया। मैंने पहले ही कहा कि चर्च और पादरियों, कैथोलिक चर्च और पादरियों के प्रभाव से, प्रभुत्व से लोग दबे हुए थे। लोग दैवीय शक्ति को ही समझते थे, परलौकिक शक्ति को ही समझते थे और उसके लिए ही उपाय करते थे, उसी के माध्यम से चलते थे। तो पुनर्जागरण में जो पहली चीज़ हुई, उसने मानवतावाद पर फोकस किया और उसने मानवीय और प्राकृतिक सत्ता को, यानी मनुष्य को और नेचर में जो चीज़ें उपलब्ध है उनके महत्व को फोकस किया। ठीक है, यह एक ऐसी विचारधारा थी जिसमें मानव का गुणगान किया गया। कहा गया कि मनुष्य के पास अपार सृजन शक्ति है और वह उसके स्वतंत्र अधिकार हैं, होने चाहिए। वह अगर स्वतंत्र विचार से सोचेगा तो बहुत बड़ी चीज़ सोचेगा, बहुत अच्छी चीज़ सोचेगा और जो बहुत बड़ी क्रांति ला सकता है। दरअसल पुनर्जागरण ही वह चेतना लाया जिसने कला के क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में बहुत बड़ी क्रांति लाई, जिसने हमा-, हमें बहुत सारे आविष्कार दिए। हमने उस आविष्कार का बहुत उपयोग किया और आज भी हम लोग आविष्कार कर ही रहे हैं और आगे बढ़ ही रहे हैं।
इसमें धर्म के पाखंडों का पुरजोर विरोध किया गया। मानवतावाद ने धर्म के पाखंडों का विरोध किया और कहा कि मानव को सुख भोग का अधिकार मिलना चाहिए, उसे सांसारिक इच्छाओं और आवश्यकताओं की पूर्ति करने का समर्थन दिया गया। कहा गया कि जो जीना है यहीं पे जीना है, यहीं जी लो, स्वर्ग और नर्क की चिंता नहीं करो। मानव से यह विनती की गई कि वे चर्च द्वारा प्रतिपादित परलोक की चिंता नहीं करें, इसके बजाय वो धरती पर सुख प्राप्त करने का प्रयास करें। मानवतावाद, मानवतावादी ने इस बात पर फोकस करवाया लोगों से कि वे चर्च के नियमों कानूनों को ना सोचें, वे ये सोचें कि हमें ज़िंदगी जीना है, आज जीना है, अभी जीना है, कैसे जीना है और किस तरह से जीना है, इसके बारे में सोचें। ठीक है। इटालवी मानवतावादी पिको डेला मरांत दोला, क्या नाम है इनका? इटाल, इट, इटली के ही थे मानवतावादी, इनका नाम था पिको डेला मरांत दोला। इन्होंने एक लेख लिखा और उस लेख में विश्वास जताया कि मनुष्य एक महान चमत्कार है, वो स्वयं एक चमत्कार है। मानव क्या है? एक महान चमत्कार है। और उन्होंने लिखा कि मनुष्य से अधिक अद्भुत कुछ भी नहीं है, यानी मनुष्य जो चाहे वो कर सकता है, मनुष्य से अधिक अद्भुत कुछ भी नहीं है। तो ये क्या है? ये पुनर्जागरण है और ये चेतना को बढ़ावा देने के लिए एक क्या कह रहे हैं, एक बहुत क्या कहते हैं, आग में घी का काम कर रहा है कि चेतना को क्या करना है, बढ़ाना है, लोगों को जागरूक करना है। ठीक है कि मनुष्य से अद्भुत कुछ नहीं है। जब आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाता है कि हम कुछ भी कर सकते हैं तो आप कर सकते हैं और आप कर पाते हैं। तो यही कहा इन्होंने कि मनुष्य से अधिक अद्भुत कुछ नहीं है। आगे साहित्य और इतिहास को अब मानविकी कहा जाने लगा। पहले जो साहित्य था, जो इतिहास था, उसे अब ह्यूमैनिटी कहा जाने लगा। कहा कि इसे मानव से जोड़कर ही देखा जाए और इनका उद्देश्य मुख्य रूप से मानव के इस संसार के क्रियाकलापों को समझना था, न कि मरने के बाद के जीवन को। जैसे कहा जाता है कि एल आई सी जीवन के साथ भी और जीवन के बाद भी। पता नहीं, हम जमा तो कर देते हैं लेकिन जीवन के बाद उसका उपभोग कौन करेगा, किस तरह से करेगा, इसकी क्या गारंटी है। ठीक है, तो यह एक बहुत बड़ा झोल है। क्या है? यह एक बड़ा, बहुत बड़ा झोल है। तो मानवतावाद में ये कहा गया कि हमें इस संसार के क्रियाकलाप को समझना है, न कि मरने के बाद आ, हमें वहाँ स्वर्ग मिलेगा, वहाँ पंखा मिलेगा कि नहीं मिलेगा, वहाँ भोजन मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो इन बात, इन बातों में नहीं उलझना है, इन बातों में नहीं पड़ना है। तो पहली चीज़ थी मानवतावाद। इसमें देखा आपने कि मानवतावादी में ज़्यादातर ह्यूमनिज्म को फोकस किया गया। उन्हें यह कहा गया कि आप सांसारिक जो अभी वर्तमान में है उसको जिए, वर्तमान को जिए। आप वो जीव मरने के बाद का जो जीवन है उसके बारे में ना सोचे कि आपका कीड़ा में जन्म होगा कि जानवर में जन्म होगा कि सांप बनिएगा, इन सब बातों को नहीं सोचना है। ठीक है, क्लियर है। अब दूसरी चीज़ है कला और स्थापत्य। तो कला और स्थापत्य यानी आर्ट एंड आर्किटेक्चर के बारे में, तो पुनर्जागरण काल के चित्रकला का जनक जियाटो को माना जाता है। किसे माना जाता है? जियाटो को माना जाता है पुनर्जागरण काल के चित्रकला का जनक, father of father of art कह सकते हैं आप, फादर ऑफ आर्ट इन पुनर्जागरण। पुनर्जागरण को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? रेनेसेंस बोलते हैं। ठीक है, तो जियाटो को माना जाता है। चलिए, पुनर्जागरण काल के कलाकारों ने बाइबिल, जो कि चर्च में क्या चलता है, बाइबिल चलता है, और ईसाइयों का पवित्र ग्रंथ है बाइबिल, तो बाइबिल के विषयों का प्रयोग तो किया कलाकारों ने, बाइबिल के सब्जेक्ट को ही उठाया, लेकिन उसकी व्याख्या को बदल दिया। क्या किया? उसकी व्याख्या को उन्होंने धार्मिक दृष्टिकोण से नहीं दिया, बल्कि उसको मानवता पर फोकस किया। ठीक है, उसे धार्मिक रंग नहीं दिया। अभी वर्तमान में होता क्या है, कोई भी घटना होती है, हम लोग क्या करते हैं, उसे जातीय रंग दे देते हैं या उसे मजहबी रंग दे देते हैं, जो कि काफ़ी गलत है, है ना। तो वही पुनर्जागरण के काल के कलाकारों ने बाइबल के विषयों का प्रयोग तो किया, लेकिन उसकी व्याख्या उन्होंने परंपरागत धार्मिक दृष्टिकोण से नहीं किया, अपने तरीके से किया। पुनर्जागरण काल के सभी कला रूपों में सबसे ज़्यादा विकास चित्रकला का हुआ। किसका विकास हुआ? चित्रकला का विकास हुआ। कलाकारों ने अपनी स्वतंत्र पहचान बनाई, उनकी अपनी शैली थी, उन्होंने अपनी शैली का प्रयोग किया, जिसे समाज का अत्यधिक सम्मान मिला। ठीक है, क्या सम्मान मिला? उन्होंने अपनी भाषा का प्रयोग किया, अपने स्टाइल का प्रयोग किया, सम्मान तो मिलना तय है। ठीक है, इस काल के कलाकार कला को जीवन का प्रतिरूप समझते थे। क्या समझते थे? समझते थे कि कला जो है, art is the form of life. Art क्या है, कला क्या है? जीवन का रूप है, जीवन का एक फोटोकॉपी है। इसके लिए प्रकृति यानी नेचर, मानव, पर्वतों, पेड़ पौधों, पशुओं और मानव शरीर का गहन आकलन करना जरूरी था। क्योंकि वे जीवन को, जीवन का प्रतिरूप गढ़ने जा रहे थे, तो उन्हें इनके बारे में समझना जरूरी था।
कलाकारों ने जियोमेट्रिक और ऑप्टिकल्स, ऑप्टिक, ऑप्टिक्स, ऑप्टिक्स यानी ज्यामिति और प्रकाशिकी का अध्ययन किया और अपने चित्रों पर इसका प्रयोग किया। कलाकारों ने किसका प्रयोग किया? ज्यामिति और प्रकाशिकी का। उन्होंने मानव के हाव भाव की आंतरिक व्यवस्था, मतलब मनुष्य के शरीर की जो आंतरिक व्यवस्था है उसको समझने के लिए शरीर रचना विज्ञान का भी अध्ययन किया, एनाटॉमी का भी अध्ययन किया। कला से इंद्रिय सुख प्राप्त करना कला का न्याय न्यायोचित उद्देश्य माना गया। कहा गया कि कला से इंद्रिय सुख प्राप्त करना हमारा क्या रहेगा? मूल उद्देश्य रहेगा, न्यायोचित उद्देश्य रहेगा। इस काल के तीन कलाकार काफ़ी प्रसिद्ध हुए, उनमें थे लियोनार्डो द विंची, जिनसे प्रश्न आपके एग्जाम्स में आते हैं भैया, माइकल एंजिलो और राफेल। इन तीन व्यक्ति काफ़ी फेमस हुए और इनकी कृतियाँ बहुत बड़ी क्रांति लाई और इनसे प्रश्न भी बनते हैं। तो आइए देखते हैं लियोनार्डो द विंची कौन थे। तो लियोनार्डो द विंची एक बहुमुखी प्रतिभा के व्यक्ति थे और इनमें वर्सेटाइल थे। क्या-क्या प्रतिभा थी? ये एक चित्रकार थे, मूर्तिकार थे, यंत्रविद थे, मतलब या यंत्र का भी आविष्कार किया इन्होंने, वैज्ञानिक थे, दार्शनिक थे, कवि थे और गायक भी थे। इतनी सारी प्रतिभाओं से भरे पूरे थे लियोनार्डो द विंची। और आप सिर्फ क्या याद रखते हैं इनकी एक कृति मोनालिसा, किनकी मोनालिसा के चित्रकार कौन है? तो आप क्या जवाब देते हैं? लियोनार्डो द विंची। लेकिन लियोनार्डो द विंची या विंसी जो भी आप बोलते हैं उचित ही है। इनकी दो सर्वाधिक प्रसिद्ध चित्र हैं, द लास्ट सपर, आखिरी भोज, और मोनालिसा। मोनालिसा तो आप लोग को याद ही रहता होगा, शायद द लास्ट सपर याद ना रहता हो तो आज याद हो जाएगा। द लास्ट सपर और मोनालिसा किनकी कृति है? लियोनार्डो द विंची की। आइए कुछ प्रमुख कलाकार और उनकी कृतियों के बारे में जानते हैं। तो पहला लियोनार्डो द विंची, ये तो एक बहुमुखी प्रतिभा के थे। इनको आ, इनके पहचान के लिए क्या कहते हैं, इनके बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है। ये काफ़ी बड़े प्रतिभा, बहुमुखी प्रतिभा के व्यक्ति थे। चित्रकार थे, मूर्तिकार थे, वैज्ञानिक थे, दार्शनिक थे, गायक थे, न जाने क्या क्या नहीं थे, ठीक है। तो लियोनार्डो द विंची की जो कृति है द लास्ट सपर और मोनालिसा, इसका विस्तार ये था कि ये चित्रकला प्रकृति की नकल थी, कलाकार एक प्रेरित रचनाकार थे। क्या थे? प्राकृतिक प्रेरित रचनाकार थे। दूसरा माइकल एंजेलो, इसकी बात हमने की थी कि तीन प्रमुख कलाकार थे, एक माइकल एंजेलो, एक लियोनार्डो द विंची और एक राफेल। तो माइकल एंजेलो एक मूर्तिकार और चित्रकार भी थे और इनकी जो कृति है डेविड पिएता सिस्टीन चापेल में चित्र, डेविड पिएता सिस्टीन चापेल में चित्र, इनकी जो इसका जो विस्तार है वो मानवीय रूप की उपस्थिति, शक्ति और विलक्षणता को बताता है। मतलब इन्होंने जो फोकस किया मानवीय रूप की शक्ति और विलक्षणता को, ठीक है। उनके एडवेंचरस को मानवों मनुष्य के एडवेंचरस को फोकस किया। तीसरा है राफेल। अब ये राफेल हवाई जहाज नहीं भाई, फाइटर जेट नहीं है। राफेल एक चित्रकार थे और इनकी कृति है सिस्टीन चापेल के चित्र मैडोना और चिरगी, ठीक है। और पोप की सेवा में कार्य कॉमा यह चित्र बुद्धि और प्रतिष्ठा को प्रदर्शित करती है। इनके जो चित्र हैं सिस्टीन चापेल के चित्र मैडोना और चिरगी, पोप की सेवा में लगे हुए लोग और बुद्धि और प्रतिष्ठा को दर्शाता है कि क्या स्थिति है पोप की और पोप के सेवादारों की क्या स्थिति है, उसकी मनोदशा क्या है, इस पर फोकस किया। चौथी चीज़ है, चौथे कलाकार हैं लोरेंजो घिबर्टी। क्या नाम है? लोरेंजो घिबर्टी। ये एक मूर्तिकार हैं और इन्होंने बनाई थी फ्लोरेंस स्थित बैप्टिस्टरी के लिए दो कांस्य दरवाजे। क्या बनाए थे? दो कांस्य के दरवाजे बनाए थे। क्या खास था इसमें? तो ये खास इसलिए था, यह दरवाजा स्वर्ग के समान था। कैसा था दरवाजा? स्वर्ग के जैसा था, यही खासियत था। तो लोरेंजो घिबर्टी ने फ्लोरेंस स्थित बैप्टिस्टरी के लिए दो कांस्य के दरवाजे बनाए थे। पांचवा है आपका डोनाटेलो। तो डोनाटेलो भी एक मूर्तिकार ही हैं और इन्होंने डेविड की कांस्य प्रतिमा बनाई। उसके अलावा सेलिन ग्लोएत के शरीर के ऊपर विजय चिन्ह का निर्माण कराया। यह कला के क्षेत्र में प्रथम नग्न मूर्ति जो कि तेरह फीट लंबी थी तथा जो मानवीय रूप की सुंदरता को दिखाती थी, उसका निर्माण आपका किसने किया? तो ये आपका डोनाटेलो ने किया। किसने किया दोस्तों? डोनाटेलो ने किया। तो आज हमने बात किया पुनर्जागरण के अर्थ की, पुनर्जागरण क्यों हुए उसके बारे में, और पुनर्जागरण की पहली कड़ी मानवतावाद, दूसरी कड़ी कला स्थापत्य। अगले दिन हम साहित्य, विज्ञान और उनसे जुड़े जो भी बातें हुई उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से बचकर रहिए और अपनी पढ़ाई जारी रखिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।